नमस्कार दोस्तों, मैं उदय लाड फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का चहीते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, थंबनेल देखा, टाइटल पढ़ा। हाँ दोस्तों, दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय है मुर्गी पालन का। दुनिया की सबसे बेहतरीन ब्रीड है दोस्तों देसी मुर्गी। आज देसी मुर्गी पालन का यह व्यवसाय घर घर तक पहुंच चुका है। इस व्यवसाय के माध्यम से कितने बेरोजगार युवा युवती, दिव्यांग विकलांग व्यक्तियों के साथ साथ आज वयस्क आबादी के सदस्यों को भी रोजगार प्राप्त हो रहा है। इस व्यवसाय ने लाखों का मुनाफा प्राप्त करने का एक अच्छा अवसर हमें प्रदान किया है। ऐसी परिस्थितियों में दोस्तों बहुत सारे बेरोजगार युवा युवती करियर के ऑप्शन के तौर पर इस व्यवसाय को चुनना चाहते हैं। ऐसी परिस्थितियों में आपको भी देसी मुर्गी पालन करना है, करियर के ऑप्शन के तौर पर इस व्यवसाय को चुनना है और इस व्यवसाय के माध्यम से लाखों का मुनाफा भी प्राप्त करना है। ऐसी परिस्थितियों में दोस्तों यदि देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय से आपको लाखों का मुनाफा प्राप्त करना है तो देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय में लाखों का मुनाफा प्राप्त करने के लिए एक अद्भुत संकल्पना लेकर हाजिर हूँ। जिस संकल्पना में आज हम देखने वाले हैं कि सिर्फ 2000 देसी मुर्गियां और साथ ही में 5 भैंसे। हाँ दोस्तों, 5 भैंस और 2000 देसी मुर्गियों का फार्म तैयार करके बहुत आसानी से आप एक साल में 25 लाख का मुनाफा प्राप्त कर सकते हो। क्या सच में यह हो सकता है? तो दोस्तों हाँ, 100% हो सकता है। फिर इसके लिए क्या करना है, किस प्रकार से करना है, सभी जानकारी आपको यहाँ पर मैं देने वाला हूँ। इसीलिए यह वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देख लीजिए। पसंद आ जाए तो ज़रूर लाइक कर दीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाई और मुर्गी पालक भाई उन तक यह वीडियो पहुँचाने के लिए ज़रूर शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए लिंक को ज़रूर शेयर कर दीजिए। रहा होगा आपका सब्सक्राइब करना तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर अनुरोध करता हूं। दोस्तों, आप सभी को मैंने अपना माना है और आखिरी सांस तक मानता रहूंगा। यदि आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आ जाइए। वहां पर आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में एक घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा।
तो देखिए दोस्तों, 2000 देसी मुर्गियां और 5 भैंसों का पालन पोषण करके यानी फार्म तैयार करके अब आप हर साल कमा सकते हो 25 लाख का मुनाफा। जहां पर 1 लाख का मुनाफा प्राप्त करना मुश्किलों से भरा है, ऐसी परिस्थितियों में आप अपने गांव देहात में 2000 देसी मुर्गियां और 5 भैंसों का फार्म तैयार करके आसानी से एक साल में प्राप्त कर सकते हो 25 लाख का मुनाफा, यानी हर साल। तो इसके लिए क्या करना है, एक एक जानकारी दिए देता हूँ, कोई दिक्कत आ जाए तो ज़रूर पूछ लीजिए। और इंडियन मुर्गी पालन के नाम से हमने डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक डाल रखी है, तो वहाँ पर जाके इंडियन मुर्गी पालन के व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड हो जाइए ताकि आपको हर एक जानकारी यहाँ पर मिलती रहे। तो देखिए दोस्तों, 2000 देसी मुर्गियों की खरीदारी कहाँ से करें, ये मुश्किलों भरा सवाल है। तो देखिए, मैं ऐसा मानने वाला व्यक्ति हूँ कि चलो 6-8 माह तक इनकम नहीं हुई, कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन बहुत ज़्यादा खर्चा करने की हमें ज़रूरत नहीं है। हम क्या करेंगे, 50 नहीं तो 100 देसी मुर्गियां हमारे गांव देहात में थोड़ा घूम फिर के वहां पर ख़रीद लेंगे, हफ्ते वाले बाज़ार से नहीं लेना है। और ऐसी परिस्थितियों में 50 हो या 100 देसी मुर्गियां होने के बाद हम इंक्यूबेटर लेंगे, चूज़े निकालने वाली मशीन लेंगे और उस माध्यम से हम चूज़े तैयार करेंगे। यानी 6 से लेकर 8 माह के दरमियान हमारे पास आसानी से 2-1 हज़ार देसी मुर्गियां वहां पर हो जाएगी। और साथ ही साथ में हमें क्या करना है दोस्तों, वहाँ पर 5 भैंसों का भी वहाँ पर इंतज़ाम करना है। पहले देखेंगे कि 2000 मुर्गियों से उत्पन्न के कितना होता है, उसके बाद देखेंगे वहाँ पर जो भैंसे हैं उनसे उत्पन्न कितना होता है और भैंसों का फ़ायदा मुर्गियों का फीड का खर्चा घटाने के लिए किस प्रकार से होता है। यानी 2000 रुपये में 2000 मुर्गियों का फीड घर पर ही किस प्रकार से तैयार होता है, यह जानकारी मैं आपको यहाँ पर देता हूँ। पहले 2000 मुर्गियों की बात करते हैं। तो देखिए दोस्तों, 2000 मुर्गियों की यहाँ पर बात करें तो 2000 देसी मुर्गियों के माध्यम से 45% के हिसाब से हमें प्रतिदिन 900 अंडे मिल जाते हैं। यानी कभी 700-800 मिलेंगे तो कभी 1000-1100 मिलेंगे, यानी औसतन 900 अंडे मिलने में कोई दिक्कत नहीं है। इन 900 अंडों को यदि हम बेच दे तो इस माध्यम से 900 गुना 10 यानी 9000 की कम से कम राशि हमें उपलब्ध हो जाती है। 9000 की इस राशि में से उनको लगने वाला फीड का 2000 का खर्चा माइनस कर दे तो बची हुई राशि 7000 होती है। उसमें से कितना भी ज़्यादा टीकाकरण, इलेक्ट्रिसिटी, मोर्टिलिटी, फीड का खर्चा अधिकतम होना, इन सभी बातों के लिए और 1000 रुपये माइनस कर दे तो यहाँ पर 6000 की राशि कुल बचती है। यह होगा हमारा शुद्ध मुनाफा। प्रतिदिन का 6000 का शुद्ध मुनाफा पकड़ ले तो 30 दिनों में 1,80,000 का शुद्ध मुनाफा होता है। यानी एक, एक साल की बात करें तो 12 माह गुना वहाँ पर दोस्तों 1,80,000 यानी कुल मिला के 21,60,000 की राशि यहाँ पर तैयार हो जाती है।
तो इस हिसाब से देखें तो इक्कीस लाख इक्कीस लाख साठ हज़ार का शुद्ध मुनाफा 2000 देसी मुर्गियों का फार्म तैयार करके हो गया। अब इनका फीड का खर्चा थोड़ा समस्या का यहाँ पर जो है कारण है दोस्तों, उसका सोल्यूशन दिए देता हूँ। तो हमें पांच भैंसों की खरीदारी करनी है किस प्रकार से, तो हमें इस प्रकार के भैंसों की खरीद करनी है जो मुर्रा हो, जाफराबादी हो, गुज्जर हो, मेहसाना हो, वो इस प्रकार से हम यहाँ पर भैंसें खरीद लेंगे। ये भैंसें पाँच माह की प्रेगनेंट होनी चाहिए, उसको चेक करके ले लीजिए। ये भैंसें आसानी से चालीस हज़ार के दरमियान मिल जाती है, चालीस पैंतालीस हज़ार। पाँच एक भैंसें इकट्ठा ले लेंगे तो थोड़ा आपको कम कीमत में यह पाँच भैंसें खरीदने के लिए अपॉर्चुनिटी यहाँ पर मिल जाएगी। तो तकरीबन दो लाख रुपए के खर्चे में आपके पास पांच भैंस आ जाएंगे। इनको हमें बड़ा करना है, बड़ा बड़ा यानी कि क्या कि उनका प्रेगनेंसी का पूरा कालावधि कंप्लीट कर लेना है। पाँच माह के बाद ये भैंसें बिक्री के लिए उपलब्ध हो जाएगी। तो इसको क्या करना है, दस माह दस दिन भैंस लेती है, उसमें से आखिरी दो तीन हफ्ते रह गए तो भैंस के पूरे बाल निकाल देने हैं, उसके जो सींग होंगे उसको आकार अच्छा देना है, पूंछ को कट कर लेना है अच्छी तरीके से और एक ब्लैक कलर मार देना है और जो सींग होगा उसको बढ़िया कलर मार के वहाँ पर मार्केट में ले जाना है। तो इन भैंसों को बेचकर आपको एक लाख रुपए की राशि प्राप्त होगी, पाँच लाख रुपए कुल मिलेंगे और फीड का वगैरह पूरा खर्चा देख ले तो आपको पाँच लाख रुपए में से दो लाख पचास हज़ार का खर्चा होगा, तो आपको शुद्ध मुनाफा दो लाख पचास हज़ार का यहाँ पर पाँच माह में मिल जाएगा। ऐसा अगर आप साल में दो बार करते हो तो आपको इन पाँच भैंसों से आसानी से पाँच लाख का शुद्ध मुनाफा यहाँ पर हो जाएगा। लेकिन भैंसों से होने वाली आमदनी सिर्फ आपको भैंसों के बिक्री के माध्यम से नहीं होगी, तो ये तो एक जरिया होगा। लेकिन दूसरी तरफ जो आपके पास पांच भैंसें होगी वह 80 से लेकर 90 किलो तक आपको प्रतिदिन गोबर देंगी। इस गोबर का आप यहाँ पर इस्तेमाल करके उसको सड़ा देंगे तो इसमें कीड़े मकोड़े पनप जाएंगे, इसमें मुर्गियों का गुजारा हो जाएगा। इस माध्यम से मुर्गियों को कम से कम 20 ग्राम का फीड प्रतिदिन मिलेगा। तो इस हिसाब से दोस्तों 2000 मुर्गियों का 20 ग्राम का फीड कम होगा तो आसानी से आपका फीड का खर्चा यहाँ पर 20% कम हो जाएगा। यह होगा दोस्तों आपका दूसरा फायदा। 20% गोबर के खाद से, 20% सहजल का पौधा, पत्ते, फलियां, इनसे 20% होटल, हॉस्टल, रेस्टोरेंट, तरकारी से मिलने वाला जो वहाँ पर फीड है उससे, और इस प्रकार से पूरी उपाय योजना कर ले तो प्रति मुर्गी प्रतिदिन का कॉस्ट एक रुपए में बैठेगा और 2000 मुर्गियों का फीड का खर्चा आसानी से 2000 में एडजस्ट हो जाएगा। तो इस प्रकार से देखिए दोस्तों 2000 मुर्गियों के माध्यम से मिलने वाली इनकम होगी यानी शुद्ध मुनाफा इक्कीस लाख साठ हजार और पांच भैंसों के माध्यम से साल भर में दो बैच निकालने के बाद होने वाला शुद्ध मुनाफा होगा दोस्तों आपका यहाँ पर पाँच लाख, यानी इक्कीस लाख साठ हजार और प्लस पाँच लाख यानी छब्बीस लाख साठ हजार, एक लाख साठ हजार का अतिरिक्त मुनाफा छोड़ दे तो आसानी से आपको पच्चीस लाख का शुद्ध मुनाफा 2000 देसी मुर्गी और पाँच भैंसों का फार्म तैयार करके यहाँ पर मिल जाएगा। कभी 25 लाख की जगह कभी 20 लाख, कभी 15 लाख मुनाफा होगा तो कभी 30 लाख तक भी होगा, लेकिन आपको लाखों का मुनाफा इस माध्यम से ज़रूर होगा, यह बात यकीनन यहाँ पर तय है। अभी बहुत सारे व्यक्ति कहते हैं कि कहना आसान है, करना मुश्किलों भरा है, तो ऐसे प्रोजेक्ट मैं सफल तरह से यहाँ पर चला रहा हूँ और इसलिए बेरोजगार युवा युवती, दिव्यांग विकलांग व्यक्ति, वयस्क आबादी के सदस्य, आपको भी समझो किसी को यहाँ पर लाखों का मुनाफा प्राप्त करने के लिए मेरा मार्गदर्शन चाहिए तो अवश्य आप मेरा मार्गदर्शन प्राप्त कर सकते हो। इसके लिए आप संपर्क कीजिए चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर, जहां पर आपकी और मेरी बातचीत हो जाएगी और वहां पर मैं आपको समझा दूंगा किस प्रकार से आपको मेरे साथ जुड़ना है। केवल पाँच सौ रुपये के मासिक शुल्क पर आप पा सकते हो लाखों का मुनाफा, क्योंकि अंधेरे में तीर मारकर फायदा नहीं है। सही मार्गदर्शन लेके आगे बढ़ोगे तो एक तो लॉस भी नहीं होगा और अधिकतम आपको हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर फायदा। तो दोस्तों मेरे साथ जुड़ना है, प्रशिक्षण पाना है, ट्रेनिंग लेनी है तो संपर्क कीजिए चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर। और इंडियन मुर्गी पालन के नाम से हमने व्हाट्सएप ग्रुप शुरू कर दिया है। उस व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन होने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दी गई है उस पर टच करके ग्रुप में ज्वाइन हो जाइए। ग्रुप में ज्वाइन होना मुफ्त का सौदा है। तो यह था पूरा वीडियो दोस्तों, जिसमें आज हमने देखा कि 2000 देसी मुर्गियाँ और पाँच भैंसे, इनका पालन पोषण करके यानी फार्म तैयार करके आप हर साल आसानी से प्राप्त कर सकते हो 25 लाख का मुनाफा। अगर आपके मन में कोई सवाल हो, कोई आपको क्वेश्चन सता रहा हो तो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर भेज दीजिए। आने वाले वीडियोस के माध्यम से मैं आपको सॉल्यूशन देने का पूरा प्रयास यहाँ पर कर दूंगा। तो दोस्तों आज का यह वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिखकर भेज दीजिए। पसंद आया होगा तो ज़रूर लाइक कर दीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक वीडियो पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए लिंक को ज़रूर शेयर कर दीजिए। रहा होगा आपका सब्सक्राइब करना तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर अनुरोध करता हूं। दोस्तों आप सभी को मैंने अपना माना है और मानता ही रहूंगा। यदि आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए इस वीडियो के दाएं तरफ निचली साइड में आ जाइए। वहां पर आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में एक घंटे आएंगे, इस घंटे को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर यहाँ पर मिलता रहेगा। तो दोस्तों ऐसा ही एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त उदय लाड आप सभी के चहीते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर आपको मिलता रहूँगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई का और आज मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत आभार।